लिफ का अंदर का व्यू एजिकन सी लिफ बहुत गंदी है कैसे लोग है क्या हाल बना रखा है हमारे लिए की बिल्डिंग है बहुत चाह कॉंप्लेक्स है पर लिफ की हालत आप देख सकते हैं मैं पहुंच चुका हूँ ऊपर अज बहुत ट्रकाइज आज बेट है आट वादीन है और मौसम ठोड़ा खुल चुका है आज का मौसम थोड़ा सा खुला हुआ है ओबालो फिल कर रोंपर मैंने प्रीवक पी लिया जैसे की आपको पता है कि प्रीवक आज पी रहे हैं सप्लिमेंट में आज हो जुका है के पंदर विनिकल जाता हूं हाफ एन अवर लेट हूं तो चलो जनी स्टार्ट करते हैं अज की खरते हैं वरकाउट आज मैंने प्यान है डियन की टीशर्ड दियन रूट्रेशन सो गाइस मैं पॉच्छूंगा प्रिजिम के बाहर आज खराब नहीं है मतलब हमेशा खराब रहती है लिफ पर आज जो है लिफ्ट खराब नहीं है यह है लिफ का अंदर का व्यू एजिकन सी लिफ बट गंदी है सी कैसे लोग है क्या हाल बना रखा है हमारे इंडिया का लोगों ने जो कैसे लोग है जो पिछकारिया मार देते हैं डों लाइक इट गर फॉर्ट माले की बिल्डिंग है बहुत चाह कॉंप्लेक्स है पर लिफ की आदा आप देख सकते हैं मैं पॉच्छ चुका हूं ऊपर अजगां सी आज बहुत आज बहुत आज ज्यादा कि आज जो है बहुत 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 बाली एक्सराइस करनी है तो गाइस बने रही है मेरी थांफुर्ण साथ में 90 डेज की थांफुर्मिशन है कि अादा आज खब आज जो है पर बहुत बहँता है हुआ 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 इस आख रघक उड़ाद करे दिक हर वहहुआ हुआ हुआ हुआ! झाल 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 हुआ थोगें Clara हुआ हुआ कि अच्ग। कि अजय जया है हुआ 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 है हुआ है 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 तो वर्काउट हो गया डन बहुत टायर ओगया हुआ हुआ है आपने चैसा देखा वीडियो बहुत एक्साइज की आज पूरी बॉड़ी टू डिप्रीट हो चुकी है तो गाइस आप देख सकते हैं कैसे कि अब कुस्ताइम फॉर विक्स हमारा वर्काउट यहीं चलेगा फिर फॉर विक्स के बाद हम चेंज करेंगे बॉड़ी को शॉक देंगे दुबार से बताऊंगो क्या करना है टाइम टू टेक फ्रोटीन अब रोटीन पी लेता है फ्रोटीन पीना है आफ्टा वर्काउट पीना विधिन 10 मिंट्स जादा मैक्सिमम 15 मिंट्स जो कि आपकी बॉड़ी बहुत टाइड हो गई है बहुत इसको रिकरवरी इंसेंट चाहिए है इस घल के लिए रेडी करना है एक्साइस कल भी करनी है तो गाइस आज की वीडियो में यही पर खतम करता हूं ही फिनिस करत आपको कार्वोहिडरेट कब बढ़ाने कब बढ़ाने में बताने वाला हूं एट डेज आज हो चुके है आठ दिन हो चुके है दो दिन के बाद में अपना वेट करूँगा और बॉड़ी भी दिखाऊंगा 2 दिन बाद कि 10 डेज में कैसा शेप है बॉड़ी गा तो बने र यहां घर पर मैंने मील सब खा लिया है डिनर कर लिया है तो क्या था पूरे दिन का खाना क्या था पूरे दिन का शेडियूल क्या था पूरे दिन की मील तो गाइस पहला मेरे बताता हूं मैंने 7 एक्स खाये हैं विदाउट फोल विदाउट येलो पार्ट 7 एक्स खाये हैं और साथ में दो ब्रेड खाये हैं मल्टी ग्रेन जैसे के आपको लिखा आपको एक कप पी है मैंने चाय ये था मेरा सुबह का ब्रेकफास्ट और उठते ही मैंने सबसे पहले उठते ही मैं उठते ही मैंने एक ग्लास वाम वाटर में पिया है एपल सेयर मैंने गर्ड़ दो इस्पून उसके बाद एक गंटे बा जो मैंने breakfast किया था then मैं गया office फिर office के बाद मैंने 12 बजए एक प्रोटीन एक scoop और 3 spoon आपके oats मिक्स करने के बाद उसको पिया यह चीज आपके 3 मृंटे बाद हुआ है जो कि मुझे भूग लगी थी फिर आता है थर्ड मील, थर्ड मील मैंने गाइस 200 ग्राम चिकन खाया है, वो की बॉयल, दो बजे मेरा हो गया लंच, फिर मैंने ली है, चार, साधे-चार बजे मेल ली है, जो की थी मेरे 5 एक्स बिफोर जिम, जिससे की एक गंटे, देड़ गंटे बाद मैं 6 बजे, 6 बजे बाद जिम ज एक टोमार्टो साथ में, प्लस ब्रॉकली और इस्पिनिच गिरीन बीन्स, विट 200 ग्राम चिकन, यह मेरा डिनर था, बॉनलेस चिकन, बॉयल, अब बिफोर बैड मैं क्या करूंग, बिफोर बैड मैं प्योंगा, केसीन प्रोटीन, जो की एक स्कूप आपको पीना है, जैस आपको पता है, जैसे लाइक करें, शेर करें, और कोई भी क्वेरी हो कमेंट कर सकते हैं, और मैं लिंक डिस्क्रिक्शन में दे दूँगा, मेरा स्वेल फिटनिस का, जो इंस्साग्राम की आईईए, में डाल दूँगा, अब यह फॉलो कर सकते हैं, तैंक यू सो मच गाई भी देरे देरे आप बॉड़ेट चेंज होती चलियाएगी, आप डेडिकेशन साथ रहें, चिटिंग ना करें, कैली नैक्रो सेट अप कर लें